Hello everyone, this is Rishabh Singh and I welcome you all on StudyIQ PCS platform. और आज के वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे एक नेक्सस का, जो कि है criminalisation और पॉलिटिक्स का, यानी कि क्रिमिनल्स और पॉलिटिक्स के बीच में जो नेक्सस फॉर्म हुआ है, जिसे criminalisation of politics भी बोला जाता है, ये किस तरीके से ओवर the times बढ़ता चला जा रहा है और इसका क्या इफेक्ट होता है और वेरियस ऑर्गेनाइजेशंस ने क्या रिकमेंडेशंस दी हैं कि जिससे ये जो criminalisation of politics है ये कम हो सके। तो प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट क्या है, आपको कॉन्टेक्स्ट समझना होगा। कॉन्टेक्स्ट ये है कि आपको पता है कि कर्नाटका में इलेक्शंस होने वाले हैं, ठीक है, कर्नाटका में इलेक्शंस ड्यू हैं 2023 में, मई में इस मंथ होंगे। उसी के regarding association of democratic reforms, ठीक है, इन्होंने एक रिपोर्ट जो है, रिपोर्ट कोट करी है, जिसमें इन्होंने कोट किया है कि जो 2023 में जितने लोग ने भी, अ, कर्न-, कर्नाटका इलेक्शंस के लिए नॉमिनेशंस फाइल किया है, उसमें जो जिनके साथ, जिनके ऊपर criminal केसेस हैं, उनकी संख्या जो है 2023 में बढ़ गई है कंपेयर टू 2018 इलेक्शंस। जो 2018 में कर्नाटका के इलेक्शंस हुए थे उसके कंपेयर में 2023 में वो लोग जिनके ऊपर criminal केसेस है उनका जो नंबर है वो बढ़ गया है। अब देखो प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट कर्नाटका इलेक्शन का है, पर हम कर्नाटका इलेक्शंस में नहीं जाएंगे, ठीक है, वो हमारी, अ, फोटो नहीं है, वो एग्जाम का फोटो नहीं है। हम जाएंगे criminalisation of politics का, यानी कि किस तरीके से नेक्सस फॉर्म हुआ है बिटवीन पॉलिटिक्स एंड क्राइम, तो इसको समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। इसमें क्या-क्या प्रावधान है, किस वजह से, किस वजह से कई सारी पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो कुछ ऐसे लोगों को टिकट्स देती हैं, क्या रीजन होता है, क्या मोटिव होता है और क्या प्रावधान है संविधान में, ठीक है, क्या प्रावधान है संविधान में कि जिससे ये जो criminalisation of politics है ये रोका जा सके। तो प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट ये है कि कर्नाटका इलेक्शन में एडीआर ने, एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स में, रिफॉर्म्स ने ये रिपोर्ट दी है जिसमें ये बताया कि 2023 के कम-, 2018 के कंपेयर में 2023 में जिनके ऊपर criminal केसेस हैं उनकी संख्या जो है वो बढ़ गई है। इसी पे हम इस पूरे टॉपिक को समझने की कोशिश करेंगे for on a larger picture. तो देखो, अगर हम बात करें एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स की, इन्हीं की रिपोर्ट की अगर हम बात करें तो इन्होंने कोट किया है कि 2004 के बाद से ही, ठीक है, 2004 के बाद से ही, 2004 के बाद से ही जो criminal केसेस हैं, ठीक है, यानी कि जो, जो लॉ मेकर्स हैं जिनके ऊपर criminal केसेस हैं उनकी जो संख्या है वो बढ़ती ही चली जा रही है। 2004 में, फिर 2009 में और ज्यादा हुई, फिर 14 में और ज्यादा हुई और 19 में और ज्यादा हुई। यानी कि जैसे जैसे समय आगे बढ़ा है, जैसे जैसे समय आगे बढ़ा है उस अकॉर्डिंग ही ये जो मेंबर्स हैं, जो लॉ मेकर्स हैं जिनके ऊपर criminal केसेस हैं, उनकी तादाद भी बढ़ गई है। अब ये चीजें जो है ना, ये जो डेटा है ये आप मेंस में एज it is coat कर सकते हो, क्योंकि देखो क्या होता है ना, आपको कोई भी चीज को अगर बताना है कि ये इशू है तो आप सिर्फ ऐसे नहीं बोल सकते हो कि, आ, बस ये इशू है। आपको थोड़े, आ, जेन्युइन सोर्सेस के जो नंबर्स हैं उन्हें कोट करना पड़ेगा, ठीक है। उससे आपका क्या होता है, जो आंसर है ना वो काफी ज्यादा स्ट्रांग हो जाता है। तो अगर हम बात करें कि ये जो केसेस हैं, ठीक है, जिनके criminal केसेस हैं, उस पर सीधे सीधे रिकमेंड किया है एडीआर यानी कि एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स में उन्होंने किया है रिकमेंड कि the permanent disqualification of candidates convicting of serious criminal offence from contesting elections. यानी कि एकमात्र सोल्यूशन ये है, एकमात्र सोल्यूशन ये है कि जितने भी लोग जिनके ऊपर criminal केसेस हैं उनको डिस्क्वालिफिकेशन या उनका डिस्क्वालीफाई कर देना चाहिए, ठीक है। जिसके ऊपर भी सीरियस criminal चार्जेस हैं उनको इमीडिएट बेसिस पे डिस्क्वालीफाई करना चाहिए, डिस्क्वालिफिकेशन करना चाहिए। ये जो है रिकमेंड किया गया है एडीआर के द्वारा। हम इसकी कॉन्स्टिट्यूशन में क्या प्रोविजन उसको भी समझेंगे, पर आपको मैं कुछ फैक्ट्स बताना चाहूंगा। अगर हम बात करें 2009 में, ठीक है, और ये हम जनरल असेंबली की बात करें यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, पार्लियामेंट की बात करें, किसी स्टेट, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की बात नहीं हो रही, अभी नेशनल लेवल की बात हो रही है। तो दो हज़ार, 2009 की अगर हम बात करें तो वो नंबर, ठीक है, वो लॉ मेकर जिनके ऊपर कुछ criminal केसेस हैं उनका, उनका नंबर था, वो परसेंटेज था 30%। फिर 2014 के इलेक्शन में वो कितना हो गया, वो हो गया 34%। एंड जो 2019 का जो अभी लास्ट जनरल इलेक्शंस कंडक्ट हुए हैं उसमें कितना परसेंट था, उसमें परसेंट था आपका 43%, यानी कि close to 43% winners of the 2019 Lok Sabha polls have criminal cases against them according to the Association for Democratic Reforms. आपको सिर्फ ये नंबर नहीं हवा में लिख देना है, आपको ये कोट भी करना होगा कि किस, किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये चीजें दी गई हैं। साथ ही साथ अगर हम, ठीक है, ये तो हमने ओवरऑल बात कर ली, ठीक है, 30%, 34%, 43%, ये हमने ओवरऑल बात कर ली कि जिनके ऊपर criminal केसेस है। साथ ही साथ वो परसेंटेज जिसके ऊपर सीरियस criminal केसेस हैं वो 14%, ठीक है, वो 14% बैक इन 2009, फिर वो बढ़ के 21% हुआ बैक इन 2014, और जो लास्ट इलेक्शन था दैट इज इन 2019 वो नंबर हो गया 29%। तो आउट ऑफ 43% 29% वो ऐसे लोग हैं, ऐसे लॉ मेकर्स हैं जिनके ऊपर सीरियस criminal केसेस हैं। सो ये एक मैटर ऑफ कंसर्न है, इस एक मैटर ऑफ कंसर्न है। इसी वजह से एक नेक्सस फॉर्म होता है, एक नेक्सस फॉर्म होता है, एक नेक्सस फॉर्म होता है क्रिमिनल्स और पॉलिटिक्स के बीच में, और पॉलिटिक्स के बीच में, जो कि आपका इंडियन पॉलिटी के लिए ऑब्वियसली बात है अच्छी बात नहीं है, क्योंकि जितने क्लीन, जितने क्लीन बैकग्राउंड के लोग कंटेस्ट करेंगे, इलेक्शन जीतेंगे, उतना ही ज्यादा जो प्रभाव इंडियन पॉलिटी पे वो पॉजिटिव हो सकता है। तो अब कारण ये उठता है, अब कारण ये आता है, रीजन ये आता है कि किन वजहों से, किन वजहों से ये जो नेक्सस है, ठीक है, जो नेक्सस है बिटवीन पॉलिटिक्स एंड, uh, criminal, ये क्यों, ये फॉर्म क्यों होता है? ये कुछ इश्यूज होते हैं, कुछ कारण होते हैं जिनकी वजह से कुछ पॉलिटिकल पार्टीज या ये, ये इस तरह की टिकट्स बांटते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट रीजन होता है वोट बैंक। आपने बहुत टाइम से पहले सुना होगा पिक्चरों में, आप जब देखते होंगे पुराने पिक्चर्स में, कि बूथ कैप्चरिंग कर दी जाती थी, ठीक है, बूथ कैप्चरिंग कर दी जाती थी। तो बूथ कैप्चरिंग ऐसा नहीं कि कोई भी नॉर्मल आदमी कर सकता है भाई, किसी भी पर्टिकुलर एरिया में अगर बूथ कैप्चरिंग हो रही है तो वहां का कोई इन्फ्लुएंसर पर्सन जिसको टिकट दिया गया उनके आदमी जो है वो इस तरह की बूथ कैप्चरिंग करवा सकते हैं, जिससे जो है वो वोट जो है वो अपने फेवर में ही करा सकते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है वोट बैंक, ठीक है, वोट बैंक इंपॉर्टेंट एक चीज होती है। फिर साथ ही साथ करप्शन का एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू होता है, क्योंकि अगर हम इंडिया में बात करें तो इलेक्शंस की अगर हम बात करें तो इलेक्शंस में काफी ज्यादा मनी इन्वॉल्व होता है, ठीक है, काफी ज्यादा मनी इन्वॉल्व होता है, काफी ज्यादा फंड्स इन्वॉल्व होते हैं। तो इस वजह से कई बार कई बार ये जो क्रिमिनल्स होते हैं, ठीक है, ये इस तरह के मनी फंड्स प्रोवाइड करते हैं जिनके बाद इनको टिकट्स जो है इन रिटर्न मिल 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 जाया करता है। थर्ड होता है आपका वेस्टेड इंटरेस्ट। अब देखो क्या होता है इंडिया में, क्या इशू है इंडिया में ना, कभी कभी क्या होता है जब इलेक्शंस होते हैं ना, तो जब कोई सरकार है, ठीक है, जब कोई सरकार है उनको लग रहा है कि इस पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी में या इस पर्टिकुलर एरिया में शायद उन्होंने उतने अच्छे काम ना किए, उनको लग रहा हो कि वो हार सकते हैं, तो इस बेसिस पे वो कुछ ऐसे, ठीक है, कुछ ऐसे लोगों को टिकट प्रोवाइड कर सकते हैं जो किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी के लिए, ठीक है, किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी के थ्रू उनको वोट दिलवा सकते हैं, ठीक है, किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी, कोई भी कम्युनिटी हो सकती है, ठीक है, कोई भी कम्युनिटी। तो इस वजह से भी इस तरह के टिकट दिए जाते हैं। कभी कुछ ऐसे लोग होते हैं ना कि जिनके ऊपर बहुत चार्जेस होते हैं, पर उनकी एक इमेज होती है कि वो बहुत अच्छा काम भी कर रहे हैं, तो इसी बेसिस पे कुछ इंटरेस्ट के बेसिस पे भी उनको काम दे दिया, उनको टिकट दे दिया जाता है। उसके बाद होता है मसल पावर, ठीक है भाई, मसल पावर किसके पास होगा? मसल पावर जिसके उसी के पास होना जिसका एरिया में कुछ इन्फ्लुएंस है, ठीक है, मनी है, ठीक है, चलती है। तो इस वजह से मसल पावर के थ्रू भी कई बार क्या होता है, जब पहले की बात हो रही है, अभी तो इतनी टेक्नोलॉजी इवॉल्व होगी, ये सारी चीजें हमारे सिक्योरिटी फोर्सेज इतने ज्यादा अलर्ट रहते हैं कि ये सारी चीजें अब नहीं होती, बहुत कम हो गई हैं। पर बैक अगर हम पुराने दिनों की बात करें तो ये मसल पावर के थ्रू भी कई बार इलेक्शंस कंटेस्ट किए जाते थे और जीत भी दिए जाते थे, ठीक है, जीत भी दिए जाते थे, इलेक्शंस कंटेस्ट होते थे और इनका रिजल्ट भी पॉजिटिव आता था, जिन जो भी ये मसल पावर के थ्रू इलेक्शन को कंटेस्ट करते थे। तो मोटा मोटा ये कुछ इंपॉर्टेंट रीजंस हैं जिनके वजह से जिनके वजह से क्या होता है, ये जो नेक्सस है ना, ये जो नेक्सस है criminal और पॉलिटिक्स का, ये आपका फॉर्म होता चला जा रहा है और समय के साथ ये बढ़ता भी चला जा रहा है इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज। तो ये तो हमने कॉजेस की बात कर ली, हमने नंबर की बात कर ली। अब दिमाग में आ रहा होगा कि ठीक है सर, आपने बता दिया सारी चीजें, तो क्या इसको रोकने का कोई प्रावधान नहीं है, क्या कोई एक्ट नहीं है? बिल्कुल एक्ट है, उस एक्ट का नाम है representations of the people's act 1951। इसमें एक सेक्शन है सेक्शन 8, जिसमें यह कहता है, सेक्शन 8 ऑफ द एक्ट, यानी कि आरपी एक्ट 1951 का सेक्शन 8 ये कहता है disqualification on conviction for certain offences according to which an individual punished with a jail term of more than 2 years cannot stand, uh, cannot stand in election for 6 year after the jail term has ended। यानी कि किसी भी व्यक्ति के ऊपर, कोई भी लॉ मेकर है, कोई भी अगर लॉ मेकर है, अगर उस पर चार्जेस प्रूव हो गए, ठीक है, उस पर अगर सीरियस ऑफेंसेस के चार्जेस प्रूफ हो गए तो उसको, और अगर उसको दो साल की सजा हो गई, ठीक है, दो साल की सजा हो गई, तो वो पर्सन जो है वो इमीडिएट डिस्क्वालीफाइड होगा और छह साल यानी कि दो साल सजा के बाद छह साल और जो है वो इलेक्शंस कंटेस्ट नहीं कर पाएगा। पर इशू ये है, सेक्शन 8 ऑफ आरपी एक्ट 1951 का इशू ये है कि ये उन कंटेस्टेंट को बार नहीं करते हैं जिन पे केसेस पेंडिंग है, जिन पे केसेस पेंडिंग है। तो क्या होता है, बहुत बार क्या होता है कि कई लोगों पर, ठीक है, criminal चार्जेस हैं, कई ऐसे लॉ मेकर्स हैं जिनके ऊपर criminal चार्जेस हैं या criminal केसेस हैं, पर वो कोर्ट प्रोसीडिंग इतनी ज्यादा लंबी चलती है, ठीक है, वो जो कोर्ट की प्रोसीडिंग्स होती है वो इतनी ज्यादा लंबी होती है कि कई इलेक्शंस हो जाते हैं और उन पे जो चार्जेस हैं वो पेंडिंग ही रहते हैं। तो सेक्शन 8 जो है आरपी एक्ट ऑफ 1951 का, वो ये कहता है कि जब किसी को दो साल की या दो साल से ज्यादा की सजा हो जाएगी तब जो है उस पर्टिकुलर लॉ मेकर को डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है आ, सजा के बाद, और छह साल और, यानी कि कुल मिला के आठ साल, ठीक है, जितनी भी सजा होगी दो साल तीन साल जो भी है उसके एड ऑन के बाद छह साल और रहेगा। पर इशू इस एक्ट में ये क्या है, इशू ये है कि इसमें पेंडिंग केसेस पे वो चीजें नहीं करी गई हैं। और इसका एक, एक और पहलू भी है कि क्या होता है कि कई बार बहुत ज्यादा फॉल्स केसेस भी हो जाते हैं, कई बार क्या होता है कि केसेस पेंडिंग हुए और क्लीन चिट मिल गई, तो इसी बेसिस पे जब सजा सुना दी जाएगी उसके बाद जो है ये प्रोविजन रखा गया है। तो इसी वजह से क्या होता है, ये जो परसेंटेज है ना, ये नंबर जो परसेंटेज है with criminal cases law makers, ये बढ़ता चला जा रहा है। उसका रीजन ये है कि प्रावधान है, लॉ है, पर इशू ये है कि जो कोर्ट की प्रोसीडिंग्स है, ठीक है भाई, अगर हम बात करें Supreme Court, high courts, lower courts, इसमें बहुत ज़्यादा केसेस रहते हैं, बहुत ज़्यादा हियरिंग्स रहती है, तो इस वजह से जो कोर्ट की प्रोसीडिंग्स होती है वो बहुत ज़्यादा खिंच जाती है, सालों तक खिंच जाती है, कभी-कभी डेकेड्स तक खिंच जाती है। तो इस वजह से जिन कोई भी लॉ मेकर जिसपे सीरियस criminal केसेस भी हैं, फाइल्ड हैं, पर वो पेंडिंग है, इस, इस वजह से पेंडिंग है, तो वो इलेक्शन कंटेस्ट भी करते हैं और कभी कदार किन्हीं केसेस में जीत भी जाते हैं। तो प्रावधान मैंने आपको बता दिया, ठीक है, कॉजेस क्या वो बता दिया, प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट क्या ये बता दिया। अब हम ये देखेंगे, ठीक है, और आपके मेंस के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट ये सारी चीजें। अब हम ये देखेंगे कि कौन-कौन सी कमिटीज जो है और क्या-क्या रिकमेंडेशंस उन्होंने दी है कि इस नेक्सस को किस तरीके से ब्रेक करना है या इसे कम कर देना है। तो सबसे पहले 1983 में वोहरा कमेटी, ठीक है, वोहरा कमेटी का गठन किया गया था और, अ, इनका ऑब्जेक्टिव ये था, इस कमेटी को बनाने का ऑब्जेक्टिव ये था कि किस तरीके से आइडेंटिफाई किया जाए, ठीक है, आइडेंटिफाई किया जाए कि कितना हद तक, ठीक है, कितना हद तक ये नेक्सस है पॉलिटिक्स और criminal का, ठीक है भाई, ये भी तो जानना रहेगा ना कि कितना हद है, क्या 2% है, 5% है, 10 कितना है, क्या कम है, ज्यादा है, बहुत ज्यादा है, बहुत कम है। तो इस वजह से आइडेंटिफाई करने के लिए 1983 में आपकी Vohra committee on criminalisation of politics जो है उसका गठन किया गया था।
फिर लॉ कमीशन अपनी 244th report जो कि आपकी पब्लिश हुई थी 2014 में, इन्होंने डेल्ट किया था कि इन्होंने भी इनकी भी रिकमेंडेशन ये थी लॉ कमीशन की भी कि ये जो नेक्सस है, ठीक है, criminal पॉलिटिक्स का ये जो नेक्सस है, इसे जल्द से जल्द इमीडिएट बेसिस पे इसे ख़त्म करना चाहिए, क्योंकि इसके कुछ बहुत ज़्यादा गंभीर कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं डेमोक्रेसी पे और सेकुलरिज्म पर, ठीक है। और इन्होंने यानी कि जो लॉ कमीशन उन्होंने ये रिकमेंड किया था कि जो डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ पीपल है जिनके ऊपर, ठीक है, जिन्होंने भी जो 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 लॉ मेकर्स हैं जिनके ऊपर criminal केसेस के चार्जेस हैं उनको डिस्क्वालीफाई कर देना चाहिए, ठीक है, एक साल पहले, एक साल पहले जब वो नॉमिनेशंस की स्क्रूटनी होती, क्या होता है ना, जब आपको नॉमिनेशंस फाइल करना है उससे कई साल कुछ टाइम पहले ही process within the internal party शुरू हो जाता है कि किसको क्या होगा, किसको टिकट दी जाएगी, किसको स्क्रूटनी की जाएगी। तो उस दौरान जब नॉमिनेशन फाइल करना है उसके एक साल पहले जो स्क्रूटनी होती है with in various political parties, उसी दौरान ही जिन जिन मेंबर्स के ऊपर भी criminal केसेस हैं, चार्जेस हैं या प्रूव्ड हैं या नहीं हैं या पेंडिंग भी हैं, उनको टिकट्स या टिकट्स नहीं देनी चाहिए या डिस्क्वालीफाई भी कर देना चाहिए। तो ये रिकमेंडेशंस आपकी लॉ कमीशन ने दी थी। पर यही है कि इन सारी चीज़ों को इंप्लीमेंट करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है पॉलिटिकल will, ठीक है। Political will is very important to implement these type of changes, ठीक है, to implement these type of changes, क्योंकि अगर ये जो नेक्सस है ये अगर कम होगा तो इसका ऑब्वियसली बात है पॉजिटिव रिस्पॉन्स ही पड़ेगा गवर्नेंस पर, हमारी पॉलिटी पर, ठीक है, हमारे पॉलिटिक्स पे। और ज़्यादा से ज़्यादा जो क्लीन बैकग्राउंड के लोग हैं फिर उनको जो है अपॉर्चुनिटी मिलेगी, क्योंकि क्या होता है कि अगर जिनका <clears throat> इस तरह का रिकॉर्ड रहता है, ठीक है, केसेस फाइल रहते हैं या आ, उनकी कुछ इन्फ्लुएंस रहती है, तो उन, उनसे लोग ना जल्दी लोग नहीं आ, वो कन्फ्रंट कर पाते हैं, ठीक है, उनका एक वो रहता है। तो इसी वजह से ये नेक्सस अगर खत्म होगा या कम होगा तो इसका इफेक्ट जो है आपका काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रहेगा in terms of Indian democracy, governance, इन सभी सारी चीज़ों पर। तो हमने क्या क्या डिस्कस किया, हमने डिस्कस किया कि प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट क्या है, किस वजह से न्यूज़ में आया, ठीक है। फिर ओवरऑल पिक्चर हमने समझी कि किस तरीके से नंबर्स बढ़ते चले जा रहे हैं 2004 से 2009, 2014, 2019 के इलेक्शंस में। फिर हमने देखा कि किन वजहों से ये जो नेक्सस फॉर्म हुआ है, ठीक है, क्रिमिनल्स का और पॉलिटिक्स का ये जो नेक्सस फॉर्म हुआ है ये किन वजहों से फॉर्म हुआ है। फिर कॉन्स्टिट्यूशन में कौन सा प्रोविजन दिया गया है, किस बेसिस पे डिस्क्वालीफाई डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है और कौन कौन से इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशंस है, ठीक है, ये भी मैंने आपको बता दिया। ये अगर आप एज it is भी लिख दोगे तो आपके आंसर जो है कि होलिस्टिकली कंप्लीट हो सकता है। आपसे एज it is भी पूछा जा सकता है कि किस तरीके से ये जो नेक्सस है पॉलिटिक्स का और क्रिमिनल्स का, किस वजह से ये फॉर्म हो रहा है, क्या रीजन और क्या इसके इंपैक्ट पड़ते हैं Indian Democracy पे in terms of administration, in terms of governance, इन सभी चीज़ों पे आप इस तरीके से आंसर्स को पोर्ट्रे कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूं आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर कोई डाउट रह भी गया होगा तो आप अपने डाउट जो है वो कमेंट्स में पूछ सकते हो। अब सेशन को एंड करने से पहले एक इन्फॉर्मेशन दूंगा कि You StudyIQ ने अपना Prelims to Interview बैच, ठीक है, Batch 2 जो है वो लॉन्च कर दिया है। अब इसमें स्पेशलिटी ये है कि प्रीलिम्स से लेके Interview तक सारी आपको होलिस्टिक प्रिपरेशन इसी बैच में कराई जाएगी, ठीक है। आ, ऐसा नहीं रहेगा कि आपने Prelims क्वालिफाई कर लिया तो उसके बाद आपको फिर कोई मेंस का क्रैश कोर्स में एनरोल करना, ये सारी चीज़ें नहीं है। Right from the start, right to Prelims to Interview, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेगी, बुक्स भी प्रोवाइड की जाएगी। और तो और जब आप यूपीएससी का Prelims अगर आप निकालते हो तो आपको मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम में भी एनरोल किया जाएगा। तो ये सभी फीचर्स आपको Prelims to Interview बैच में आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। और अगर आपने मन बना लिया कि 2024 is your target year, तो आप इस बैच में एनरोल कर सकते हो। ऑलरेडी इसकी जो क्लासेज है वो स्टार्ट हो चुकी हैं, तो अगर आपका टारगेट ईयर हो गया है 2024 का डिसाइडेड है तो आप इसमें एनरोल कर सकते हो। गलती से ये प्राइस मत पे कर देना, मेरा कोड लगाओगे आर एस लाइव तभी आपको डिस्काउंटेड प्राइस मिलेगा। Discounted price that is 32999, तो मेरा कोड लगाओगे तभी आपको डिस्काउंटेड प्राइस मिलेगा। मेरा कोड है आर एस लाइव। तो इसी के साथ सेशन को एंड करते हैं, मुलाकात करेंगे आपसे अगले वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिएगा, मेहनत करते रहिएगा, खुश रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।